नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा मेनली अदानी विलमार के शेयर के बारे में एंड थोड़ी बहुत बात करेंगे अदानी पावर के शेयर के बारे में भी। अगर आपको याद हो एंड अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो बहुत सारे लोगों को मेरे से प्रॉब्लम भी है इन स्टॉक्स को लेकर, स्पेशली उनको जो आप अभी खरीद के अभी प्रॉफिट बनाना चाहते हैं, उनको स्पेशली मेरे से प्रॉब्लम है। क्योंकि अदानी पावर जब मैंने 275 को आपको सबको बाय कराया था एंड अराउंड 410 पे सेल की रिकमेंडेशन दी, तो किसी ने नहीं सोचा कि कितना बड़ा प्रॉफिट बना लिया। एंड उसके बाद जब स्टॉक गिरा 375 तक, तो सबने कहा कि यार बहुत अच्छा आपने एग्जिट करा दिया अच्छे समय पे। लेकिन उसके बाद जब दोबारा 420 आया तो लोग फिर से वही कि भाई आपकी वजह से बिक गया बिक गया एंड अभी दोबारा वहीं घूम रहा है। ये स्टॉक भी कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि कंसोलिडेट करके ऊपर निकलेगा, बट अभी इस स्टॉक में मेरा बाइंग करने का मूड बन ही नहीं रहा। मेरे पास इसमें बाइंग करने के लिए कुछ मिल ही नहीं रहा। पहली बात तो मैं इन स्टॉक्स पे ट्रेडिंग व्यू देता हूं, पहले ही मैं आपको बता दूं मेरी इन्वेस्टमेंट पर्पस से कभी रिकमेंडेशन होती ही नहीं है अदानी ग्रुप के स्टॉक्स को लेकर, क्योंकि इस स्टॉक में, इन स्टॉक्स में आई मीन टू से दो तरीके के लोग ही काम कर सकते हैं। पहले वो लोग जो रिस्क ले रहे हैं, दूसरे वो लोग जो थोड़ा सा चेक कर रहे हैं बैलेंस शीट एंड फिर कुछ और क्वेरीज निकाल रहे हैं अपने दिमाग में और उनको उनका आंसर नहीं मिल रहा तो वो नहीं खरीद रहे। मैं दूसरे नंबर वाला बंदा हूं, मैं रिस्क नहीं ले रहा। मैं और मैं इनफैक्ट रिस्क ले भी लूं तो मैं आपको क्यों रिस्क दिलवाऊं। मैं वहां पे हो सकता है सामने कोई बंदा बैठा हो जो मतलब जिसकी केवल और केवल मार्केट ही अर्निंग्स हो एंड वो भी अगर रिस्क लेगा तो वो तो गैम्बलिंग कर लेना, इससे अच्छा जाके यहाँ क्यों रिस्क लेनी, वन इस टू वन के रेशियो में फायदा होता है वहाँ, तो इसीलिए मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ ज़्यादा। अदानी पावर पे छोटी बात कर लेते हैं तो वहीं से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बताऊं, अदानी पावर अभी टी टू ट्रेड में है, एएसएम की स्टेज 4 लिस्ट में है। सेबी खुद कह रही है भैया अलर्ट रहो, कुछ दिक्कत चल रही है, हम चेक कर रहे हैं, बाकी कोई दिक्कत निकले ना निकले वो पता नहीं, बट ठीक है स्टॉक जो भी है अभी टी टू ट्रेड में है, तो मैं इस स्टॉक को लेकर अभी न्यूट्रल हूँ, ना मैं पॉजिटिव ना मैं नेगेटिव। एंड जिसके पास है वो डेफिनेटली अपने रिस्क के अकॉर्डिंग स्टॉप लॉस रखे एंड टारगेट रखे, जिसके पास नहीं है वो मेरे हिसाब से मैं तो कहूँगा कि मैं नहीं खरीदूंगा, बाकी आपकी मर्जी। अगर मेरे से पर्सनली पूछो कि आप लेना पसंद करोगे तो मेरा जवाब होगा नहीं। आप मुझसे रीज़न पूछो तो मेरे रीज़न होंगे, एक तो टी टू ट्रेड में है यार, और दूसरा ए एस एम की स्टेज 4 लिस्ट में है, तो मेरे पास ये दो रीज़न होंगे। अगर आप वहीं किसी और से पूछो तो हो सकता है यार स्टॉक बहुत अच्छा कर रहा है, अदानी ग्रुप बहुत अच्छा कर रहा है, भागेगा खरीद लो, तो इस तरीके से भी आपके दोनों व्यू बन रहे हैं। लेकिन बात करेंगे अदानी विलमार के बारे में। यहां अगर आपको याद हो पहले जब मैंने दोनों स्टॉक्स पे वीडियो बनाई तो मैंने आपको अदानी विलमार प्रेफर्ड पिक रखी अदानी पावर के ऊपर, एंड अभी देखिए परफॉर्मेंस भी वहीं आ रही है। 740 के टारगेट्स थे मेरे, 680 पे मैंने आपको रिकमेंड करा था, 735 का आज का हाई है। मुझे लगता है अब ये स्टॉक तैयार हो रहा है फ्रेश हाइज के लिए। अदानी पावर लगा चुका है ऑलरेडी, ये स्टॉक चला नहीं था, लेकिन अब चार्ट पे जो फॉर्मेशन है, वाह यार what a wonderful chart.
अगर आप देखें तो कंटिन्यू हायर हाइज लगा रहा है तीन महीने से एंड लोअर हाइज भी लगा रहा है। इस स्टॉक में अभी फ्रेश हाइज 740 के ऊपर निकलते ही लग जाएंगे और वो निकलते ही स्टॉक अपने 52 वीक हाई के पास जाने के लिए तैयार खड़ा है, जो कि आठ सौ रुपए के समथिंग है, 878 पे, बट 850 तक ये स्टॉक वन साइडेड विजिट करने के लिए तैयार है। काफी सारे लोग शायद ये सब सुन के बहुत इंप्रेस हो गए होंगे एंड तुरंत खरीदने की रिकमेंडेशन चाहते होंगे। मेरे कमेंट बॉक्स में भी आप लोग अगर हो सकता है कमेंट करो कि भाई क्या ले लेना चाहिए, तो इसका जवाब मैं आपको दूंगा, सिंपल सी भाषा में दूंगा। खरीदना है डेफिनेटली आप खरीद सकते हो, लेकिन प्रॉपर एसएल के साथ। अगर आपने एसएल मेंटेन नहीं करा तो आप बड़े रिस्क में चले जाओगे और फंस भी सकते हो। दूसरी बात, अगर इनकेस इस स्टॉक में एसएल होता है तो आपको एग्जिट लेनी है एज अ ट्रेडर। सिंपल सी बात है, आप यहां पे आके मुझसे भी ये नहीं बोल सकते कि भाई आपने तो खरीदवाया था अब क्या करें, एक एसएल दिया था उस एसएल पे काट दो। सिंपल सी बात है, प्रॉपर रिस्क वाली ट्रेडिंग है, लेकिन वो वाली रिस्क नहीं कि यहाँ पे यार ट्रैप ही हो जाए, नहीं, यहाँ दिख रहा है कि बन सकता है पैसा, इसलिए इस जगह खरीदने के राय होगी। अब मैं आपको लेवल्स बताता हूं दोस्तों अदानी विलमार में। सबसे पहले आज की बात करते हैं, लगभग ट्वेंटी सिक्स रुपीज की तेजी है, सेवन ट्वेंटी नाइन पे क्लोजिंग मिली है, 52 लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं, 20 लाख शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है। अगर एक महीने में देखेंगे तो राउंडिंग डबल बॉटम फॉर्म करके कहीं ना कहीं टॉप पे जाने वाला है, जो कि इसका 753 का बनता है टॉप। तीन महीने के चार्ट में कंटिन्यू हायर हाइज का चार्ट पे फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। सेकंड थिंग आपको मैं और बताऊं तो छह महीने के चार्ट में अगर आप देखेंगे तो कंसोलिडेशन कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है, स्टॉक ऊपर निकलता हुआ दिख रहा है, जहां पे 850 तक के टारगेट्स बन रहे हैं, तो काफी ऊपर तक की गुंजाइश है। हम जब भी टारगेट रखेंगे उसको रिवाइज करते रहेंगे, सिंपल टारगेट पे प्रॉफिट बुक नहीं कर रहा है अदानी स्टॉक्स में, ये भी आपको बता दूं। अब बात करते हैं कहां पे स्टॉप लॉस बनेगा हमारा, तो 700 और 690 के बीच में हमारा स्टॉप लॉस है, यानी हम इस रेंज तक का वेट करेंगे, अगर इसके नीचे निकलेगा तो हम अपनी पोजीशन काट देंगे, अदरवाइज हम होल्ड करेंगे इस स्टॉक को। और हमारे टारगेट पहला होगा 750, उसके बाद रिव्यू करेंगे 800 तक लाएंगे और उसके बाद फ्रेश हाइज भी लग सकते हैं, वो हम रिव्यू कर करके ऊपर लाते जाएंगे। तो ये मेरी पूरी वीडियो अदानी विलमार के स्टॉक को लेकर, होप आपको वीडियो समझ में और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.